और चलिए अब आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं राजधानी की और बढ़ते प्रदूषण की, बढ़ते AQI level की। दरअसल दीपावली तो धूमधाम से मना ली गई, जमकर आतिशबाजी हुई, दिवाली तो मन गई, लेकिन अब सेहत पर प्रदूषण की मार पड़ रही है। दिवाली के बाद हवा का हाल क्या है, कितना असर पड़ा है, इसकी पूरी पड़ताल हम करने वाले हैं। दिल्ली के अलग अलग इलाकों से, देश के प्रमुख शहरों से रिपोर्टर्स ग्राउंड रिपोर्ट आपको बताएंगे। सबसे पहले बड़ी खबर देख लेते हैं और बड़ी खबर यह है कि दिवाली के बाद हवा जहरीली हो गई है। एयर क्वालिटी इंडेक्स यानी कि AQI level बहुत ज्यादा खराब स्तर पर पहुंच चुका है। दिल्ली में AQI level 333, 303, 361। देखिए 8 बजे का यह आंकड़ा हम आपको बता रहे हैं राजधानी दिल्ली का। इस वक्त दिल्ली का जो औसत AQI है वो 361 है, जबकि अगर 30 अक्टूबर की बात की जाए तो 333 ये था और 31 अक्टूबर को ये 303 के स्तर पर था और अभी इसमें जो इजाफा हुआ है और बढ़कर ये 361 पर पहुंच चुका है। आप स्थिति को समझिए कि दिल्ली में दिवाली के बाद अगले ही दिन यानी कि आज की सुबह जो AQI level सामने आया है वो बहुत परेशान करने वाला है और लोगों की मुश्किलों को बढ़ा रहा है। दिल्ली समेत पूरे देश की आबो हवा का पूरा हाल ABP news की महा कवरेज में हम आपको आज दिखाएंगे। दिवाली पर दिल्ली में सांसों का आपातकाल और क्या है प्रदूषण का हाल। हमारे साथ आनंद विहार से शिवांक मिश्रा इस वक्त कनेक्ट हैं, इंडिया गेट से दीपक रावत मेरे साथ जुड़े हुए हैं, लाल किला से मेघा उपाध्याय हैं, अक्षरधाम से मनोज वर्मा इस वक्त हमारे साथ सीधे कनेक्ट हैं और आपको बताएंगे कि किस तरीके से दिल्ली में जो आबो हवा है वो खराब है, क्या लेवल है। सबसे पहले आपको दिल्ली के आनंद विहार का हाल बताएंगे। आप जानिए कि दिल्ली के आनंद विहार में दिवाली से पहले, दिवाली के दिन और आज यानी कि दिवाली के बाद प्रदूषण के आंकड़े क्या कहते हैं। आनंद विहार में दिवाली से पहले का जो AQI level था वो 351 था, दिवाली के दिन 419 था और आज 385, जो कि बहुत ज्यादा खराब है। अब आपको संवाददाता शिवांक मिश्रा की ग्राउंड रिपोर्ट दिखाते हैं, उसके बाद लाइव आपको उनके पास लेकर चले।
इस वक्त हम लोग देश की राजधानी दिल्ली के आनंद विहार में मौजूद हैं। सुबह 8 बजे की अगर आपको हम लोग पहली तस्वीर दिखाएं तो आप देखिए कि इस वक्त आसमान यहाँ का जो आनंद विहार का है, यहाँ पर हल्का सा धुंधलापन है। AQI की अगर बात करें तो इस वक्त जो CPCB के आंकड़े हैं उनके मुताबिक आनंद विहार का इस वक्त का AQI 351 यानी बेहद खराब श्रेणी में दर्ज है सुबह 8 बजे। आज दीपावली का दिन है, सुबह के 8 बजे हैं और अभी तक दिल्ली में पटाखा नहीं फूटा, लेकिन उसके बावजूद दिल्ली में क्या प्रदूषण स्तर है उसकी आपको पहले तस्वीरें दिखाते हैं। ये आप देखिए, ये आनंद विहार में हम लोग मौजूद है और सामने आपको जो इमारत दिखाई दे रही है ये इमारत धुंध की चादर में लिपटी हुई है। अब आनंद विहार के अगर AQI का प्रदूषण स्तर की अगर आपको हम लोग हालत दिखाएं तो आप ये देखिए कि इस वक्त आनंद विहार का जो प्रदूषण स्तर है वो 419, जी हाँ 419 की बेहद गंभीर श्रेणी में बना हुआ है। ये हाल है सुबह 8 बजे का, जब अभी तक पटाखे नहीं फूटे हैं, उसके बावजूद प्रदूषण स्तर गंभीर श्रेणी में आ पहुंचा है।
शिवांक, आपकी रिपोर्ट हम दर्शकों को दिखा रहे थे, 400 को भी क्रॉस कर चुका था कल AQI level. अभी का ताजा हालात क्या है?
जी बिल्कुल, देखिए इस वक्त हम लोग यहाँ पर आनंद विहार में मौजूद हैं और सामने की तस्वीर अगर आप देखेंगी तो यहाँ पर आसमान में धुंध की चादर साफ साफ दिखाई देगी। परसों जिस तरह से आनंद विहार का AQI 351 था, तो आज आनंद विहार का AQI 400 के करीब 395 की दर पर मौजूद है। यानी पिछले 2 दिनों में आनंद विहार का AQI बहुत ज़्यादा बढ़ा है और गंभीर श्रेणी में पहुंच चुका है। जहां परसों आनंद विहार का AQI बेहद खराब श्रेणी में था, तो आज गंभीर श्रेणी में भी है। और लोगों को भी यही सलाह दी जा रही है कि अगर वो घर के बाहर निकले तो फिर मास्क लगाकर बाहर निकले और लगातार अगर उनके आंखों में जलन होती है तो वो डॉक्टर को दिखाएं। तो देखिए ये स्थिति है आज आनंद विहार की, जहां पर प्रदूषण स्तर गंभीर श्रेणी में मौजूद है। जी
ठीक है शिवांक, आप रहिए मेरे साथ, फिर से आपके पास लौटूंगी। इंडिया गेट का भी रुख अब करेंगे, प्रदूषण का हाल बताएंगे कि इंडिया गेट में किस तरीके की स्थिति है और आंकड़े सबसे पहले दर्शकों के सामने हम रखने जा रहे हैं। दिवाली से पहले का अगर आप AQI level India gate का देखेंगे तो वो 277 था, 277। दिवाली के दिन बढ़कर हुआ 377 और आज दिवाली के अगले दिन आज की सुबह 368 है और ये भी बहुत ज्यादा खराब श्रेणी में आता है। इंडिया गेट से आपको दीपक रावत की ग्राउंड रिपोर्ट दिखाते हैं, फिर चलेंगे दीपक के पास लाइव, जानेंगे ताजा हालात।
सुबह 8 बजे का वक्त हो रहा है, इंडिया गेट के पास हम लोग मौजूद हैं, जहां आपको हल्की स्मॉग की चादर जरूर नजर आएगी। AQI level की बात करें तो सेंट्रल पोल्यूशन कंट्रोल बोर्ड का जो डेटा है समीर ऐप पर, वो इस वक्त इंडिया गेट के पास जो मेजर ध्यानचंद नेशनल स्टेडियम है उस पर दिखा रहा है 277। AQI level जो है वो 277 यानी कि खराब स्थिति में है। इसको थोड़ा और डिटेलिंग में खोल के दिखाते हैं तो PM 2.5 और PM 10 की स्थिति भी साफ हो जाएगी। PM 2.5 277, PM 10 215। तो यानी कि सुबह 8 बजे भी इंडिया गेट के आसपास की हवा काफ़ी खराब है। ठीक है, 31 अक्टूबर दीपावली का दिन है और सुबह 8 बजे का वक्त हो रहा है। इस वक्त हम मौजूद हैं इंडिया गेट पर, जहां पर आपको स्मॉग की चादर ज़्यादा घनी नज़र आएगी और यही वजह है कि AQI का लेवल भी आज कल के मुकाबले बढ़ा हुआ है। इंडिया गेट के आसपास के AQI की बात करें तो CPCB यानी सेंट्रल पोल्यूशन कंट्रोल बोर्ड के डेटा के मुताबिक जो समीर ऐप पर नज़र आ रहा है, उसमें आप देखिए मेजर ध्यानचंद नेशनल स्टेडियम जो कि इंडिया गेट के बिल्कुल पास में है, उसकी स्थिति इस वक्त यह है कि 337 यानी कि रेड मार्क में आपको AQI नज़र आएगा। बेहद खराब श्रेणी में इसके आसपास का AQI पहुंच चुका है।
दीपक, आपकी रिपोर्ट हमने देखी, AQI level बहुत खराब श्रेणी में है। इस AQI level में आप ठीक से सांस भी ले पा रहे हैं क्या? वहां पर क्या है हालात?
देखिए पूजा, सांस लेना तो बहुत ज़्यादा मुश्किल है और हमारे से ज़्यादा बुजुर्गों और बच्चों के लिए बहुत मुश्किल होने जा रहा है। लेकिन तीसरा दिन है जब मैं यहाँ पर मौजूद हूँ और पिछले 2 दिन की रिपोर्ट आपने देखी, तीसरे दिन की स्थिति मैं आपको लाइव दिखा देता हूँ। स्मॉग की चादर आपको ज़रूर नजर आएगी इंडिया गेट के आसपास। 2 दिन पहले का AQI यहाँ करीबन 270 के आसपास था और आज 368 के आसपास है सुबह 8 बजे, यानी कि करीबन 100 अंकों की बढ़ोतरी। 100 अंक बहुत ज़्यादा होते हैं AQI के मायने में। और इस वक्त अगर स्थिति देखें तो पूरी दिल्ली की ओवरऑल स्थिति बहुत ज्यादा खराब है। इस वक्त मैं अगर AQI का डेटा भी आपको बता दूं तो 368 मेजर ध्यानचंद नेशनल स्टेडियम का ये डेटा है और साफ तौर पर रेड मार्क नजर आ रहा है, यानी कि बेहद बेहद खराब श्रेणी में है यहाँ की हवा। तो ये सिर्फ यहाँ की जगह नहीं बल्कि पूरे दिल्ली की स्थिति पूजा बेहद खराब है और कई ज्यादा इजाफा हुआ है पिछले 2 दिनों में अगर AQI की बात की जाए तो।
दीपक, आप मेरे साथ रहिए। बिल्कुल ठीक आप कह रहे हैं कि AQI level लगातार बढ़ रहा है, स्थिति बहुत ज्यादा गंभीर हो रही है।